Hello everyone, welcome to Gyan Achievers. I am Shalini Sharma in front of you. How are you? I hope you all are doing well. तो बच्चे COMMERCIAL BANKS के functions की बात हो रही थी और उसके अंदर मैं आपके टू क्लासेस ले चुकी हूँ जिसको हमने पार्ट वन और PART-2 के नाम से शो किया है। आप मेरे चैनल के अंदर Gyan ACHIEVERS channel में आप वो वीडियोस को देख सकते हो। बच्चे मैंने आपके लिए अलग से प्लेलिस्ट भी बना के रखी है कि अगर मान लीजिए आपने मैनेजमेंट के ही टॉपिक्स चेक करने हैं तो आप मैनेजमेंट की प्लेलिस्ट पे जाके और पूरे के पूरे मेरी मैनेजमेंट की जो भी क्लासेस हैं वो चेक कर सकते हैं। तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं बैंकिंग के COMMERCIAL BANKS के functions के बारे में, जिसमें हमने primary functions, secondary functions की स्टडी कर ली थी और आज हम functions कर रहे हैं। थर्ड वन है development functions and fourth one is modern functions. तो डेवलपमेंट functions नाम से ही पता चल रहा है कि डेवलपमेंट के बारे में बात होगी। यहाँ पे यहाँ पे हम डेवलपमेंट करेंगे। तो फर्स्ट वन है मोबिलाइजेशन ऑफ सेविंग। तो मोबिलाइजेशन, यस, बैंक जो है वो आपकी हेल्प करते हैं सेविंग्स को मोबिलाइज करने के लिए। जैसे हमने डिस्कस किया था कि हम बैंक्स में पैसा डिपॉजिट करवाते हैं, हमारे पास ब्रांचेस आ गई है, ओवरऑल आज नंबर ऑफ ब्रांचेस है। अगर हमारे पास ब्रांचेस हैं तो हम क्या करते हैं, अपनी सेविंग्स को रखते हैं, उन सेविंग्स पे हमें मालूम है कि हमें इंटरेस्ट रिसीव होगा, ठीक है, इंटरेस्ट रिसीव होगा तो हम अपनी जितनी भी स्मॉल स्मॉल सेविंग्स है उसको बैंक के अंदर डिपॉजिट करवाते हैं और उससे क्या होता है, हमें उस पर इंटरेस्ट रिसीव होता है। तो इस तरह से हम और ज़्यादा मोटिवेट होते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट करें। और उसका फ़ायदा क्या होता है, हमें तो इंटरेस्ट रिसीव होता है लेकिन बैंक आगे प्रोडक्टिव functions के लिए उसको आगे लोन प्रोवाइड करवाता है। कुछ स्मॉल सेक्टर्स हैं या जो बैकवर्ड एरियाज के अंदर आप उनको, वो तो गवर्नमेंट कर देगी। आप सीधा ये बोलिए कि इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए जो बैंक्स है वो लोन प्रोवाइड करवाते हैं। जब बैंक्स लोन प्रोवाइड करवाएँगे तो इससे आगे प्रोडक्टिव पर्पस इंक्रीज होगा, हमारी इकॉनमी के अंदर इंक्रीमेंट होगा। तो इस तरह से सेविंग्स की हेल्प से आगे हमारी इकॉनमी की डेवलपमेंट होती है। अब what is economy, मैं ऑलरेडी ये इकोनॉमिक्स के अंदर आपको समझा चुकी हूँ, तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगी। आप इकॉनमी क्या है, किस तरह से हमने इसके पूरे अंदर डीपली स्टडी किया, उस लिंक के थ्रू आप इकोनॉमी के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन गेट कर सकते हैं। नेक्स्ट वन है extension of banking services in rural area. Rural area, urban area. Urban तो क्या होता है, शहरी, रूरल होता है जो गांव का एरिया है। तो अब रूरल एरिया में भी बैंक सर्विसेज प्रोवाइड होने लगी और बहुत हाई लेवल पे होने लगी है। और इस पे रूरल एरिया में जो लो लेवल है या जो मतलब लैंडलेस पर्सन है, अब जिसके पास लैंड है वो तो सिक्योरिटी करके कर सकता है, अब जिसके पास लैंड ही नहीं है वो किस तरह से बैंक से फैसिलिटीज लेगा। तो अब बैंक्स ने लैंडलेस एरियाज है या जो ऐसे आर्टिशियंस हैं जिनके अंदर बहुत क्रिएटिविटी है और वो आगे बढ़ सकते हैं, तो गवर्नमेंट ने या बैंक्स ने बैंक्स ने उनको भी ये फैसिलिटी देनी स्टार्ट कर दी है। अब वो उनको भी लोन प्रोवाइड करवाते हैं। तो इस तरह से रूरल एरिया के अंदर भी फैसिलिटीज बैंक्स की इंक्रीज हुई है। और जो स्मॉल uh, लेवल के पर्सन है जिनके पास कुछ भी एज ए सिक्योरिटी रखने के लिए बैंक्स उनको भी अपनी सर्विसेज दे रहा है, उनको भी लोन दे रहा है, तो इससे वो भी आगे मूव कर रहे हैं, उनका भी इंक्रीमेंट हो रहा है। नेक्स्ट वन है providing loans to weaker section. वही सेम पॉइंट है, रूरल एरिया के अंदर पहले तो पहले तो अब रूरल एरिया को क्या किया गया है, इंक्रीमेंट किया गया है। रूरल एरिया के अंदर हम इंक्रीमेंट कर रहे हैं या आप ये बोल दो कि लोन्स दे रहे हैं और उसके अंदर इंटरेस्ट रेट लो कर रहे हैं। पहले क्या होता था, बड़ी बड़ी फैक्ट्रीज थी, कंपनीज थी, वो शहरों के पास ही होती थी, लेकिन अब क्या कर रहे हैं, जो बैकवर्ड एरियाज है वहाँ पे बड़ी बड़ी कंपनी सेटअप हो रही है। इसका रीज़न क्या है कि एक तो गवर्नमेंट ने सब्सिडीज देनी स्टार्ट की है, एक जो बैंक्स हैं वो लोन देते हैं, अगर आप उधर सेटअप कर रहे हो, रूरल एरिया में कर रहे हो, तो उस पर इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा लो लिया जाता है। ऐसा क्यों है कि एक तो बैकवर्ड एरिया, रूरल एरिया जो है, रूरल एरिया की इम्प्रूवमेंट होगी, ठीक है, सुधार होगा एक नई, और साथ के साथ एम्प्लॉयमेंट भी मिलता है। आप यहाँ पे वीकर सेक्शंस पे भी कह सकते हो कि जो जिनके पास कुछ भी नहीं है सिक्योरिटी देने के लिए, अब उधर भी लोन्स प्रोवाइड किए जाएंगे, तो एक तो लोगों के पास क्या आ जाएगा, एम्प्लॉयमेंट आ जाएगा, ठीक है। नंबर ऑफ ब्रांचेस जो है वो गांवों में आ रही है, तो गांवों में काम करने के लिए तो पर्सन चाहिए ना कि बैंक्स के अंदर, तो इस तरह से एक एम्प्लॉयमेंट भी मिल जाता है। तो ये भी एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट फंक्शंस हो गया है, और वीकर सेक्शंस को भी लोन प्रोवाइड हो जाता है, तो ये भी हमारे लिए डेवलपमेंट है। नेक्स्ट वन है assistance to capital market. Capital market के अंदर जो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज है, कॉरपोरेशंस है, उनको हम फंड्स, हम मीन्स बैंक्स जो है वो फंड्स प्रोवाइड करवा रहे हैं, तो इससे और भी ज़्यादा डेवलपमेंट हो रही है और वो इनडायरेक्टली हमारी इकॉनमी के लिए ही बेस्ट है। क्लियर है? तो ये थे सारे के सारे डेवलपमेंट फंक्शंस। अब हम बात करते हैं मॉडर्न फंक्शंस में। ये जो मॉडर्न फंक्शंस है ना, ये हम डेली लाइफ में भी देख रहे हैं। पेटीएम वगैरह जो भी है, आप debit card, credit card use कर रहे हो, वही सेम इन्होंने यहाँ पे इनको मॉडर्न फंक्शंस का नेम दे दिया है। फर्स्ट वन है एटीएम कम डेबिट कार्ड। हम एटीएम का फुल फॉर्म क्या है, ऑटोमेटेड टेलर मशीन। लिख लीजिए Automated teller machine. इसके अंदर क्या होता है, हमारे अकाउंट के अंदर ऑलरेडी मनी होनी चाहिए, उस मनी से हम एक हमें पेपरलेस कार्ड दिया जाता है, वो कार्ड हम डाल के अपना पिन डाल देते हैं और उस पिन से हमारे पास मनी आ जाती है एटीएम मशीन की। तो इस तरह से ये एटीएम वर्क करता है, इसको हम एज ए डेबिट कार्ड भी बोल सकते हैं। और सेकंड वन है क्रेडिट कार्ड। एटीएम की फैसिलिटी देने के लिए बैंक्स जो है वो आपसे कुछ ईयरली चार्ज करते हैं, ईयरली चार्ज करते हैं। तो ये आपका क्या है, एटीएम है। ये एटीएम जो है वो मेन कस्टमर को एक बहुत बड़ी हेल्प कर रहे हैं। रात का टाइम है, बैंक्स बंद है तो भी आप एटीएम की हेल्प से मनी विड्रॉ करवा सकते हो। सेकंड वन है क्रेडिट कार्ड। क्रेडिट कार्ड क्या होता है कि इसके अंदर कम बैंक्स जो है वो आपसे कुछ इंटरेस्ट चार्जेस करते हैं, बट आपको कुछ एडवांस मनी भी मिल जाती है कि जितना आपने पैसा डिपॉजिट नहीं करवाया हुआ बैंक्स के अंदर, लेकिन आप बैंक से उधार ले सकते हो, ठीक है। तो इस पे जो उधार आपने मनी लिया उस पे बैंक आपसे इंटरेस्ट चार्ज करता है। ये एक तरह की प्लास्टिक मनी है, जो इंटरेस्ट चार्ज करता है वो भी बहुत नॉमिनल रेट का इंटरेस्ट होता है, तो इसको हम बोल देते हैं क्रेडिट कार्ड। नेक्स्ट वन है mail transfer and telegraphic transfer. बच्चे इसके अंदर क्या होता है कि आपका मान लीजिए किसी पर किसी पेई के अकाउंट में आपने कुछ पर्टिकुलर मनी ट्रांसफर करनी है, तो आप अपने बैंक्स को ही कह देते हो कि इस पर्सन के लिए पेई के अकाउंट में ये फंड मेरे अकाउंट में से ट्रांसफर कर दीजिए, ठीक है, और उसी बैंक में उधर ही आप अलग से कर देते हो, तो उसको क्या बोल देते हैं, mail transfer and telegraphic transfer. कि आपने मान लीजिए मैं हूँ, मैंने आपके अकाउंट में कुछ पैसा ट्रांसफर करना है, तो मैंने बैंक्स को इन्फॉर्म कर दिया है कि इस पर्सन के मेरे अकाउंट में से इतना बैलेंस इस पर्सन के लिए अलग से रख दीजिए, ठीक है, चाहे मुझे आपको वो आफ्टर वन मंथ पे करना है, लेकिन मैंने एज ए सिक्योरिटी उसको साइड में रख दिया है। नेक्स्ट वन है टेली बैंकिंग। डेली कर रहे हैं टेलीफोन से, जो भी बैंकिंग वगैरह की फैसिलिटीज कर रहे हैं, इसके अंदर क्या होता है कि आप अपने फ़ोन के अंदर ही आपको एक कोड दे दिया जाता है, पिन दे दिया जाता है, आप अपने फ़ोन से ही सारी बैंकिंग एक्टिविटीज़ को कर सकते हो, ठीक है, तो उसको हम बोल देते हैं टेली बैंकिंग, जैसे एस बी आई योनो, ठीक है। तो इस तरह से हम अपने फ़ोन के अंदर ही पूरी की पूरी बैंकिंग एक्टिविटीज़ को चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट वन है इंटरनेट बैंकिंग।
इंटरनेट बैंकिंग वही सेम है, इंटरनेट के थ्रू आप बैंक्स की फैसिलिटीज को ले रहे हो। इसके अंदर क्या करते हो कि आपके पास, कस्टमर के पास एक पीसी होना चाहिए और ब्राउजर होना चाहिए, तो आप बैंक की वेबसाइट पे जाके और जो भी आपने सर्विसेज लेनी है बैंक्स की, आप वो बैंक्स की सर्विसेज ले सकते हो। तो ये चीज़ क्या होती है, इंटरनेट बैंकिंग होता है। नेक्स्ट वन है round the clock banking. Name से ही पता चल रहा है क्लॉक जो है वो twenty four into seven hours चलती है, ठीक है, और सेवन वीक्स चलती, सॉरी सेवन डेज पर वीक चलती है। तो इसी तरह से है कि इसके अंदर क्या होता है कि जैसे क्लॉक कभी भी रुकती नहीं है, उसी तरह से बैंकिंग की फैसिलिटीज भी ट्वेंटी फोर इंटू सेवन चलती रहती है। किसी भी दिन चाहे संडे हो फिर भी आपको वो बैंकिंग फैसिलिटीज मिलती रहेगी। तो ये हो गया हमारी राउंड द क्लॉक बैंकिंग। ये ब्लैंकिंग नहीं है, बैंकिंग है। नेक्स्ट वन है अब मॉडर्न सर्विसेज। ये मॉडर्न फंक्शंस थे हमारे, फोर फंक्शंस हो गए हैं, लेकिन कुछ और मॉडर्न सर्विसेज है जो कि बैंक्स प्रोवाइड करवाता है, उसके बारे में भी हम स्टडी कर लेते हैं। जैसे कि सेंट्रलाइज्ड बैंकिंग सॉल्यूशन है, ये क्या है, एक तरह का कोर बैंकिंग सॉल्यूशन है। इसके अंदर मान लीजिए आपका ए प्लेस के अंदर, आपका ए प्लेस में ब्रांच है इधर, ठीक है, ए सिटी है और ए सिटी में आपकी ब्रांच है। तो अब ये नहीं है कि आपने जितनी भी ट्रांजेक्शन करनी है वो इस ब्रांच से ही करनी है। ये क्या है, एसबीआई की है ना। अब मान लीजिए आप डी सिटी में भी चले गए हो ना, तो आप वहां पे भी उस ब्रांच में जाके अपनी जो भी बैंकिंग की सर्विसेज लेना चाहते हो वो लेके ले सकते हो। तो इट मीन्स क्या हो गया है कि अब ब्रांच की तरफ से बैंकिंग फैसिलिटीज नहीं है, ये बैंक की तरफ से फैसिलिटीज मिल जाती है किसी कस्टमर को कि अब आपको ये नहीं जरूरी कि आपने सिर्फ ए सिटी की ही ब्रांच में जाके बैंकिंग फैसिलिटीज लेनी है। आप सिर्फ वो एसबीआई की अगर ब्रांच है तो चाहे आप डी सिटी में हो, चाहे आप एक्स सिटी में हो, किसी भी सिटी के अंदर हो, आपको वो सर्विसेज प्रोवाइड हो जाएगी। इट मीन्स ये क्या हो गया, एक कोर बैंकिंग सॉल्यूशन हो गया है कि आप कहीं भी जाके एसबीआई की फैसिलिटी ले सकते हो इन इंडिया। क्लियर है what is centralised banking solution. Online tax payment, GST है आपका, ये सारे जो भी आप इनडायरेक्ट टैक्स पे कर रहे हो वो सारे के सारे अब हम क्या कर रहे हैं, ऑनलाइन कर देते हैं। हम घर बैठे बैठे, अब हमें लाइनों में लगने की नीड नहीं है कि हम वन आवर तक वेट करते रहे, ठीक है। अब आप अपने फोन से ऑनलाइन पेमेंट कर देते हो, अगर आपने जीएसटी पे करना है या किसी भी तरह के टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स वगैरह पे करने हैं। नेक्स्ट वन है कॉर्पोरेशन, कॉर्पोरेट इंटरनेट बैंकिंग।
कंपनीज है बड़ी बड़ी जो भी फैसिलिटीज कर रही हैं वो सारी की सारी इंटरनेट के थ्रू बैंक्स की फैसिलिटीज को लेके जा रही है। जैसे आपको यहाँ पे कोई भी ट्रेड फाइनेंस करना है, ट्रेड फाइनेंस मैनेजमेंट करना है, ग्लोबली एक्सेस करना है, तो आपको वहाँ पे जाने की जरूरत नहीं है फिजिकली। बैंक आपको यहीं पे ही एक जगह पे बैठे बैठे ही सारी फैसिलिटीज दे सकता है, चाहे वो आउट ऑफ इंडिया ही हो, ठीक है। तो पूरा मल्टीनेशनल अगर कंपनी है तो भी बैंकिंग फैसिलिटीज अब हो चुकी है कि आपको इंटरनेट के थ्रू मिल जाते हैं। नेक्स्ट वन है ऑनलाइन शॉपिंग। कुछ बताने की ज़रूरत ही नहीं है, ऑनलाइन हम शॉपिंग करते हैं, मिंत्रा है, फ्लिपकार्ट है, वहाँ से हम परचेज करते हैं और ऑनलाइन पेमेंट कर देते हैं, तो वो क्या हो गया, ऑनलाइन शॉपिंग ही हो गई है। रिटेल इंटरनेट है, आपको यहाँ पे भी इंटरनेट के थ्रू पूरी की पूरी बैंक अकाउंट से आप एनी टाइम एनीवेयर कहीं भी फैसिलिटीज ले सकते हो, तो वो हो गया है रिटेल इंटरनेट। नेक्स्ट वन है फॉरेन एक्सचेंज। फॉरेन के अंदर अगर मान लीजिए आपने कोई करेंसी की चेंजिंग वगैरह करवानी है तो वो भी आपका घर बैठे बैठे हो सकता है। ऑनलाइन हम सारी की सारी अपनी करेंसी एक्सचेंज है फॉरेन के एक्सचेंज के बारे में भी वर्क कर सकते हैं। नेक्स्ट वन है ई मनी इंडिया। इलेक्ट्रॉनिकली कोई भी वर्क करना है, इलेक्ट्रॉनिकली हमने फंड को ट्रांसफर करना है इंडिया के अंदर, तो हम through PNB e money India service के थ्रू हम कर सकते हैं। नेक्स्ट वन है ऑनलाइन रेलवे रिजर्वेशन। तो इसके लिए आपके पास गेटवे होना चाहिए, आईआरसीटीसी पेमेंट गेटवे, तो उसके थ्रू अब रेलवे में हमने अपनी टिकट्स बुक करनी है, हमने कैंसिल करवानी है, तो उसके लिए आपको घर बैठे बैठे आप अपने फ़ोन से भी ये फंक्शंस कर सकते हो। तो ये सारे फंक्शंस कौन प्रोवाइड करवा रहा है, बैंक्स करवा रहे हैं, पेमेंट करनी है, ठीक है आपने। नेक्स्ट वन है डिपॉजिटरी सर्विसेज। अब डिपॉजिटरी सर्विसेज के अंदर अगर मान लीजिए आपको शेयर्स या सिक्योरिटीज का कुछ ऐसा वर्क करना है, ट्रांजैक्शंस करने, तो आपके पास शेयर्स और सिक्योरिटीज जो है वो डीमैट फॉर्म के अंदर होनी चाहिए। और उसके बाद आपको ऐसा नहीं है कि मैंने अभी के अभी जल्दी से सेल करनी है, परचेज करनी है, आप हैजल फ्री होके इलेक्ट्रॉनिकली अपने शेयर्स या सिक्योरिटीज जो हैं उसकी वो ट्रेडिंग कर सकते हो। तो वो चीज़ क्या हो गई, डिपॉजिटरी सर्विसेज। नेक्स्ट वन है इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विसेज या इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफर। मैंने आपके अकाउंट में कोई फंड ट्रांसफर करना है तो मुझे आपको ओवर हैंड करने की नीड नहीं है कि जाके मैं आपके घर दूं, आपके अकाउंट में सीधा फंड को ट्रांसफर कर सकती हूँ। तो ये सब क्या है, बैंक्स के थ्रू दिए हुए मॉडर्न फंक्शंस है।
नेक्स्ट वन है online bill payment, electricity bill payment कर रहे हैं हम, फ़ोन के बिल्स पे कर रहे हैं, तो सबके सब क्या कर रहे हैं, ऑनलाइन पे कर रहे हैं। तो बच्चे ये तो मुझे समझाने की नीड ही नहीं है, ये तो बिल्कुल सिंपल से पॉइंट है जो हम अपनी प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर कर रहे हैं। नेक्स्ट वन है ऑनलाइन एयर टिकट बुकिंग है, आपने एयरलाइंस में अपनी टिकट्स बुक करनी है तो आपको उनकी साइट पे जाके और आपको वहाँ पे पूरे का पूरा वर्क करना है, अपनी बुकिंग करनी है, आपको कौन सी साइट की टिकट चाहिए वो सारा पेमेंट हो सकता है। नेक्स्ट वन है online trading, online sale share purchase करने हैं, सेल करने हैं, तो वो सारा वर्क भी आपको बैंक्स प्रोवाइड करवा देते हैं। ये सब मॉडर्न सर्विसेज। अब है कस्टमर केयर फैसिलिटी, आपके अकाउंट में कोई दिक्कत आ गई तो twenty four into seven hour आप कस्टमर केयर पे कॉल करके अपनी प्रॉब्लम की इंफॉर्मेशन से कोई भी नॉलेज गेट करना चाहते हो तो वो आपको इन्फॉर्मेशन भी मिल जाती है। नेक्स्ट वन है online insta remit R T I R T G S services, जैसे इसके अंदर आप ले सकते हो नेफ्ट को, नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र, कि इसके अंदर क्या करता है बैंक आपसे कुछ चार्जेस लेता है तो और आपको अभी के अभी उसी टाइम आपके पास मनी आ जाती है। तो मैंने अगर करना है तो उसके लिए ऑनलाइन इंस्टा रेमिट, उसी के उसी टाइम आपके अकाउंट के अंदर पैसे डल जाएंगे, आपको वेट करने की ज़रूरत नहीं है कि ट्वेंटी फोर आवर्स आप वेट करो। हाँ, तो ये क्या होती है, नेफ्ट की सर्विसेज है। तो ये सब प्रोवाइड कौन कर रहा है, बैंक्स प्रोवाइड करवा रहे हैं, ठीक है। तो बच्चे ये हमारे COMMERCIAL BANKS के फंक्शंस है। आज COMMERCIAL BANKS के functions, primary functions, secondary functions और डेवलपमेंट फंक्शंस और मॉडर्न फंक्शंस हमारे सारे कंप्लीट हो गए हैं। तो आप ये सारे के सारे फंक्शन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, NET के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और एचपीएससी के जो भी COMMERCE के स्टूडेंट्स हैं वो भी इस पे ध्यान रखिए, इसमें से एक क्वेश्चन बनता ही बनता है। तो अब मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट क्लास के अंदर। Thank you so much, have a nice day, God bless you and please like, subscribe and share my channel. Thank you.